सभी आराम से घर पर बैठे टीवी देख रहे थे। तभी दरवाजे की घंटी बजती है। कौन है जूली? जरा जाकर देख तो। हाँ माँ, अभी आई। जूली जाकर दरवाजा खोलती है तो एकदम हैरान हो जाती है। तभी जूली की बड़ी बहन आलिया भी वहां आ जाती है। कौन? कौन है? दरवाजे पर ही जम गई। माँ, जल्दी आओ। अरे क्या हुआ, सुबह सुबह क्यों चिल्ला रही हो? और कामिनी आकर देखती है कि दरवाजे पर उसका बेटा श्रेयस खड़ा है और वो निर्जला से शादी करके घर आ गया है। हे राम, ये क्या? बेटा, तुझे इतना मना करने पर भी तूने वही किया। तुझे बोला था ना ऐसा कुछ मत कर।
माँ, मैंने आप सबको बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन अब आप मान ही नहीं रहे थे, तो मैं भी क्या करता माँ?
लेकिन भैया, आपको बताया था ना ये कैसी लड़की है। मानना पड़ेगा, आपने तो माँ की भी वैल्यू नहीं की। बड़ा जोरदार तमाचा मारा है आपने हम सबके मुंह पर।
अपनी बकवास बंद करो जूली और आलिया। माँ ने तुम दोनों को बहुत सिर पर चढ़ा रखा है, इसलिए इतनी वाहियात बातें कर रही हो।
अभी पापा को बताती हूँ, फिर देखना।
बता दो, पापा कुछ नहीं कहेंगे।
देख ले, तेरी वजह से घर में कितना ड्रामा हो गया है। तभी कामिनी का पति सूरज भी वहां आ जाता है। देखो ना पापा, क्या किया है आपके बेटे ने।
अरे कोई बात नहीं, जाने दो ना, जो हो गया सो हो गया।
आप चुप रहिए, आपने श्रेयस को कुछ ज्यादा ही ढील दे दी है।
<laughs> मैंने कहा था ना पापा कुछ नहीं कहेंगे।
माँ जी, ऐसा मत कहिए, मैं आप सबके आगे हाथ जोड़ती हूँ, कृपया हमारे प्यार को अपना लीजिए।
तुम्हें कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है निर्जला, तुम अब मेरी पत्नी हो और इस घर की बहू भी हो।
ये सुनकर निर्जला की आंखों में आंसू आ जाते हैं। भैया, आपको जो भी करना है कर लीजिए, लेकिन इतना ध्यान रखिएगा, हम इसको कभी भी अपनी भाभी नहीं मानेंगे। हाँ, और मैं भी कभी इसे बहू का दर्जा नहीं दूंगी। तीनों माँ बेटियां मुंह बनाकर वहां से चली जाती है। खबर मिलते ही कामिनी की बड़ी बहन सुषमा भी वहां पहुंच जाती है। वाह भाई, क्या जमाना आ गया है, ये कांड करके आया है श्रेयस। बस दीदी, आजकल के बच्चे क्या ही बोलूं अब। कामिनी अपनी बड़ी बहन सुषमा के साथ बैठकर चाय पी रही थी और साथ ही निर्जला की खूब बुराई कर रही थी। हाँ तो दीदी, बस यही कहानी है हर घर की। हम सब तो काफी परेशान रहते हैं। अब परेशानी तो होगी ही। अच्छा ये सब छोड़ो, ये बताओ कि विनोद की शादी की डेट निकली या नहीं? अच्छी जोड़ी है विनोद और रूही की। नहीं, अभी तो नहीं, अभी एक महीना लग जाएगा। अच्छा अच्छा, वैसे आप तो बड़ी भाग्यवान है दीदी, मेरी दोनों बेटियां आपकी होने वाली बहू की बहुत तारीफ करती हैं। हाँ, आलिया और जूली तो रूही को पहले से ही जानते हैं। दरअसल आलिया जूली जिस कोचिंग में पढ़ती थी, उस कोचिंग में ही रूही और निर्जला भी पढ़ती थी। तभी वहां से श्रेयस निकलता है। कहाँ जा रहा है श्रेयस तू?
आ, वो आ, कहीं नहीं माँ, जरा ऑफिस का काम आ गया है तो जा रहा हूँ वहीं।
तभी कामिनी को उस पर थोड़ा शक होता है। उसी शाम निर्जला की दोनों नंदे और सास श्रेयस का इंतजार कर रही होती है। तभी वो आ जाता है। कहाँ गया था तू?
वो माँ, यही था मैं तो।
अरे सीधे सीधा क्यों नहीं बोलते कि आप भाभी के घर गए थे उनके घर वालों को पैसे देने के लिए? हाँ, हमने भाभी से सब कुछ पूछ लिया है, सब पता है। वहीं निर्जला सर झुकाए हुए खड़ी थी।
हाँ गया था। अगर मैं पैसे देने भी गया था तो इसमें कोई गुनाह नहीं कर दिया मैंने।
क्यों, हमारे पैसे पेड़ पर उगते हैं क्या, या प्रसाद है जो बांटे जा रहे हैं?
मेरे ससुर जी की तबीयत ठीक नहीं थी, इसीलिए उन्हें पैसों की ज़रूरत थी तो मैंने दे दिए।
क्यों, कोई और नहीं था क्या मदद करने के लिए?
नहीं था, और वैसे भी तुम सबको पता है कि निर्जला के घर वालों की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है।
वहीं पति सूरज के बोलने से पहले कामिनी उसे चुप करवा देती है। मदद करना अच्छी बात होती है, लेकिन इस चक्कर में कहीं तुझे ये लड़की कंगाल ना कर दे, जरा सोच समझ कर करना।
माँ, निर्जला यहाँ खड़ी है, और तुम सब कैसी बातें कर रही हो?
अरे माँ, यहाँ से चलो, ये हमारी बात नहीं सुनने वाले। हाँ चलो, जब से ये औरत यहाँ आई है तब से हम सबकी तो कोई इज्जत ही नहीं है। और हर बार की तरह तीनों मुंह बनाकर वहां से चली जाती है और निर्जला रोने लग जाती है।
तुम रो मत निर्जला, देखना एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा।
हम्म, ठीक है, चलिए अब खाना खा लीजिए। वहीं अगले दिन रूही अपने फियांसे विनोद के साथ निर्जला के ससुराल आती है। वाह, नाइस ड्रेस, बहुत कमाल की लग रही हो। हाँ, नजर न लगे तुम्हें और हमारी दोस्ती को। आलिया और जूली, तुम मुझसे दो साल जूनियर हो, लेकिन फिर भी हम तीनों कितनी अच्छी दोस्त हैं। हाँ, वैसे भी तुम हमें बहुत पसंद हो और अब तो हमारी भाभी भी हो। हाँ, वाकई में सुषमा दीदी ने तो बहुत ही अच्छी बहू पसंद करी है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया छोटी माँ।
अरे अरे मौसी जी, ये क्या बोल रही हो आप? रूही को पसंद तो मैंने किया है, माँ ने थोड़ी ना किया है।
ओहो, क्या बात है, काफी समझदार हो गया है तू।
हाँ, रूही ने बना दिया है मुझे। अच्छा चलो, सारी बातें यही कर लेंगे क्या? चलो अब थोड़ी सेवा करो मेहमानों की।
हाँ चलो। सभी खूब गप्पे लड़ाते हैं। वहीं निर्जला किचन में सबके लिए कुछ खाने पीने के लिए बना रही है।
अच्छा रूही, मुझे जरा काम है, मैं अभी दो घंटे में आता हूँ, तब तक तुम यहीं पर एंजॉय करो।
हाँ ओके, आप जाओ।
अरे बेटा, मुझे भी पार्क तक छोड़ दे, वॉक हो जाएगी मेरी।
दोनों चले जाते हैं और तभी रूही जानबूझकर निर्जला की बात छेड़ती है। अच्छा, तो तुम्हारी निर्जला भाभी कैसी है? ओह, क्या ही बताऊं अब, उनसे तो एक काम भी ठीक से नहीं होता, कुछ ना कुछ गड़बड़ करती ही रहती है। हाँ सच में, उस दिन तो माँ की फेवरेट महंगे वाली प्लेट्स तोड़ दिए। हाँ, मुझे भी तुम्हारी जैसी बिल्कुल सुंदर और इंटेलिजेंट बहू चाहिए थी। मुझे क्या पता था कि मेरी किस्मत में ऐसी बहू लिखी होगी। निर्जला ने उनकी सारी बातें सुन ली थी तो उसे बहुत दुख होता है और वो बिना कुछ कहे खाने की ट्रे देकर वहां से चली जाती है। देखो तो, थोड़ी देर मेरे साथ बैठी भी नहीं और चली गई। एटीट्यूड तो इतना है कि पूछो मत। हाँ, ये तो मेरी क्लासमेट थी, इसके बारे में तो सब कुछ जानती हूँ मैं, पता ही है तुम्हें इसका। रूही आलिया और जूली को ये सारी बातें पहले ही बता चुकी थी। वो हमेशा इन दोनों के कान भरा करती थी। वहीं कामिनी को भी कुछ बातें बताई गई थी। हाँ, इसका तो चक्कर भी था ना शिवम से। हाँ हाँ, लेकिन ये सब आंटी को मत बताना, इन्हें बुरा लगेगा। छी छी, कैसी लड़की है। और रूही, ऐसे मत बोलो, इसकी पूरी बात मुझे बताया करो। अरे मैं भी तो जानूं कि कैसी है ये। और क्या माँ, और उनके बीच इस तरह की बातें होती रहती है। सभी निर्जला की बुराई करते हैं। चलो बहुत हो गई चुगलियां, रूही अब शादी भी करवा लो। हाँ, विनोद को भी जल्दी होगी शादी करने की। हाँ हाँ, बस परसों शादी की डेट निकल जाएगी। आखिर विनोद की शादी की डेट निकल जाती है और तीन दिन बाद शादी थी। तो कामिनी के घर पर भी जोर शोर से तैयारी चल रही है। बेटा ये बताओ, तुम दोनों के कपड़े तो रेडी हो गए हैं ना शादी के लिए? बाद में मत बोलना कि ये नहीं है वो नहीं है। अरे माँ फिकर नॉट, सारी तैयारी हो चुकी है। हम दोनों के लहंगे बिल्कुल फिट हैं। पता है मम्मी, श्रेयस भैया भाभी के लिए बाजार से महंगी वाली साड़ी लेकर आए हैं। अच्छा, मुझे तो बताया भी नहीं। हाँ हाँ, हमसे भी महंगा है उनका सारा सामान। अच्छा, दोपहर के वक्त कामिनी किचन में जाती है। अरे ये निर्जला कहाँ है? विनोद की शादी के लिए जो मिठाई हमने बनाने के लिए कही थी वो अभी तक बनाई नहीं इसने। हम्म, मैडम जी सो रही होंगी। चलो जल्दी चलते हैं उसके कमरे में और उसे सबक सिखाते हैं। तीनों निर्जला के कमरे में जाती हैं तो देखती हैं कि वो लेटी हुई है। क्या हुआ, आज काम करने का मन नहीं है क्या? वो मैं सुबह से काम कर रही थी तो बहुत थकान लग रही थी, इसीलिए आराम कर रही थी। अच्छा, तो तू कहना चाहती है कि तू ही सारा काम करती है और हम लोग यहाँ पर आराम से बैठे रहते हैं? नहीं माँ जी, मेरा ये कहने का मतलब नहीं था, बस आज। तो क्या कहने का मतलब था तुम्हारा, बताओ? मेरी दोनों बेटियों ने भी तो अपने घर की सफाई की है। और क्या माँ, देख लिया ना आपने क्या क्या सोचती है ये हमारे बारे में। नहीं, ऐसी बात नहीं है, प्लीज मुझे गलत मत समझिए आप लोग। नौटंकी कहीं की, रहने दो माँ, इसको लड्डू बनाने के लिए मत कहो, हम लोग खुद ही बना लेते हैं। हाँ, क्या दिन आ गए हैं। हाँ, बहू सास को सुना रही है। चलो चलो, हम ही चलकर काम करते हैं अब। नहीं माँ जी, मैं बना दूंगी, बस थोड़ी देर बाद बना देती हूँ। रहने दे रहने दे, तेरे एहसान की कोई जरूरत नहीं है हमें, हमारे हाथ पैर टूट नहीं गए हैं। और तीनों जाकर खुद ही लड्डू बनाने लग जाती हैं। देखो माँ, इसका लड्डू बनाने का मन ही नहीं था, इसीलिए इसने ये सब किया। हाँ, अब तो बहुत खुश हो रही होगी। उसी रात निर्जला अपने फोन पर अपनी मम्मी पापा का हाल चाल जानने के लिए मम्मी से बात कर रही थी। अरे हमारे बारे में तो बहुत पूछ लिया तूने, अब बेटा ये बता, सब कुछ ठीक चल रहा है ना वहाँ? तू खुश तो है ना? हाँ माँ, सब ठीक है, लेकिन प्लीज आप लोग ज्यादा टेंशन मत लिया करो, बस अपना ख्याल रखा करो। हाँ बेटा, हम तो ठीक हैं। और तभी अचानक से निर्जला के पापा को बहुत दर्द होने लगता है और निर्जला की माँ परेशान हो जाती है। अरे क्या हुआ आपको, क्या हुआ? पापा, पापा! निर्जला डर गई थी। घबराहट के मारे निर्जला चिल्ला चिल्ला कर रोने लग जाती है। तभी सभी निर्जला के पास पहुंच जाते हैं। वो बार बार अपनी मम्मी को कॉल भी करती है, लेकिन कोई कॉल नहीं उठाता। अरे क्या हो गया, भूत देख लिया क्या? क्यों चिल्ला रही है इतनी?
वो वो पापा की तबीयत न जाने क्या हो गया उनको, मुझे बहुत घबराहट हो रही है।
चिंता मत करो, चुप हो जाओ, सब ठीक हो जाएगा। चलो जल्दी चलो, तुम्हारे घर चलते हैं। हाँ बेटा जाओ, जल्दी जाओ।
तभी श्रेयस और निर्जला दोनों वहां से निकल जाते हैं। जल्दी से वहां पहुंचकर निर्जला के पापा को हॉस्पिटल ले जाते हैं। हॉस्पिटल में
मरीज की हालत बहुत ही क्रिटिकल है, फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं। अगर थोड़ी भी और देर हो जाती तो शायद उनकी जान वहीं जा सकती थी।
क्या डॉक्टर, बस ठीक कर दीजिए मेरे पापा को।
हाँ आप चिंता मत करिए, हम उनकी जान बचाने की पूरी कोशिश करेंगे। ओके डॉक्टर, प्लीज।
प्लीज। हे ईश्वर, सब ठीक करना। साथ ही हॉस्पिटल वालों ने निर्जला के पिता के इलाज में चार लाख रुपए का खर्च बताया था। इतने पैसे, अब क्या करें?
क्यों चिंता करती हैं आप मम्मी जी, मैं हूं ना।
लेकिन आप इतने पैसों का बंदोबस्त कैसे करेंगे श्रेयस?
तुम चिंता मत करो निर्जला, मैंने कुछ सेविंग्स कर रखी थी, मैं वही पैसा डॉक्टर को दे दूंगा। तुम्हारे पापा मेरे भी पापा हैं और ये तो बहुत छोटी सी बात है।
मुझे माफ कर दीजिएगा, मेरी वजह से आपको बहुत परेशानी झेलनी पड़ रही है ना।
अरे निर्जला, कैसी बातें करती हो, तुम मेरी पत्नी हो, कोई पराई थोड़ी हो।
इसके बाद श्रेयस पैसों का बंदोबस्त करके हॉस्पिटल में जमा करा देता है और फिर निर्जला के पिताजी का इलाज सही से हो जाता है। श्रेयस बेटा, बहुत बड़ा एहसान किया है तुमने हम पर।
मम्मी जी ऐसा मत कहिए, क्या आप मुझे अपना बेटा नहीं मानती?
मानती हूँ, लेकिन फिर भी।
फिर भी कुछ नहीं।
अगले दिन कामिनी अपनी दोनों बेटियों के साथ हॉस्पिटल आई है। उस वक्त वहां श्रेयस नहीं था। तो समधी जी, अब आपको कैसा महसूस हो रहा है?
अब तो मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ। आप लोग यहाँ पर आए, मुझे बहुत अच्छा लगा समधन जी।
अरे कैसी बात करते हैं आप भी, हम तो आते ही, इतने भी बुरे नहीं हैं हम लोग।
अरे ऐसी बात नहीं है, वैसे आपने अपने बेटे को बहुत अच्छी परवरिश दी है। आज मैं दामाद जी की वजह से ही जिंदा बचा हूँ।
प्रमोद सारी बात कामिनी को बता देता है कि कैसे श्रेयस ने उसके लिए पैसे दिए थे। हम्म, देखा, मुझे तो पता ही था कि भैया सारी दौलत इन सब के ऊपर लुटाने वाले हैं। लगता है हमारी शादी तक तो एक रुपया भी नहीं बचने वाला है। हाँ, अरे हमसे पहले तो विनोद की शादी आ गई है, उनको भी तो देने हैं पैसे। हम्म, ना दिए तो मासी क्या सोचेंगी। थोड़ी देर तक बातचीत करके वो तीनों हॉस्पिटल से निकल जाती हैं और देखती हैं कि घर पर कामिनी की बहन सुषमा आई हुई थी। अरे क्या हुआ, बड़ी मायूस दिख रही हो, सब कुछ ठीक है ना? कहाँ गायब हो गई थी तीनों? बस वहीं हमारा घर लूटने वालों के पास गए थे। फिर कामिनी उसे निर्जला के पापा के बारे में सारी बात बताती है। अच्छा, भगवान ठीक करे निर्जला के पापा को भी। बस यही बात है दीदी, श्रेयस से यही पूछना है कि विनोद की शादी के लिए वो पैसा कहाँ से लाएगा। वही तो बताओ ना माँ, उनके चक्कर में कहीं विनोद भैया की शादी में कुछ प्रॉब्लम ना आ जाए। नहीं नहीं, ऐसा मत कहो जूली, श्रेयस ने कहा था वो पैसे दे देगा। अभी निर्जला के पापा की भी हालत सही नहीं है ना, कहीं मर वर गए तो दिक्कत आ जाएगी ना। और क्या मौसी जी, अभी उन पर और पैसे लगे तो?
आप भी ना बहुत ही सीधी हो। ये तो है ही भाई, बड़े ही तेज लोग हैं निर्जला और उसके घर के। अरे इसमें क्या चालाकी है, तुम सब इतना मत सोचा करो। अच्छा अब मैं चलती हूँ, मुझे बहुत काम है। सुषमा वहां से चली जाती है। विनोद की शादी भी आ गई है और अभी तक पैसों का इंतजाम सही से हुआ नहीं है। न जाने क्या होगा भगवान। हाँ माँ, बेचारी मासी अकेली है, वो खुद कैसे इतना मैनेज करेगी। तभी श्रेयस वहां आ जाता है और अपनी माँ को एक पैकेट देता है।
ये लो माँ, पैसे, पूरे सात लाख रुपए।
क्या इतने सारे पैसे तू कहाँ से लाया?
वो माँ, मैंने लोन लिया है।
क्या इतना लोन? हे भगवान, लोन लेने से पहले तुझे मुझसे पूछना तो चाहिए था।
अरे माँ, आप भी क्या कर सकती थी, और वैसे भी विनोद का भाई होने के नाते मेरा इतना तो फर्ज बनता है कि मैं सारा लोन धीरे धीरे करके चुका दूंगा।
अरे लेकिन तू अकेले इतना कैसे कर पाएगा? देखा, ये सब तेरी बीवी की वजह से हो रहा है। अगर आज अमीर बहू लेकर आता तो ये सब बिल्कुल ना देखना पड़ता।
माँ फिर से शुरू हो गई। इसमें निर्जला की क्या गलती है माँ? उसका इस घर में आना लिखा था तो वही हुआ। आप समझती क्यों नहीं?
भैया, आप माँ के ऊपर हमेशा गुस्सा क्यों करते रहते हैं? कभी भाभी को कुछ क्यों नहीं बोलते?
मैं गुस्सा नहीं कर रहा हूं, मैं बस समझा रहा हूं कि निर्जला को हर जगह गलत मत समझो।
तभी निर्जला भी वहां आ जाती है। तभी कामिनी रोने लग जाती है। माँ जी मत रोइए, और श्रेयस जी प्लीज आप माँ को कुछ मत बोलिए। वाह वाह, एक तो आपकी वजह से कलेश हो रहा है और ऊपर से अब नाटक कर रही हो।
अपनी बकवास बंद करो आलिया।
वाह भैया वाह, एक तो हम आपके बारे में सोचते हैं और आप उल्टा हम लोगों पर ही गुस्सा करते हैं। हाँ, हमारी तो औकात ही नहीं है, इस डायन ने तो आपको पूरा बदल दिया है। तभी गुस्से में श्रेयस आलिया को तमाचा मारने वाला होता है, लेकिन निर्जला उसे रोक लेती है। नहीं, ये क्या कर रहे हैं आप? वाह भैया वाह, बस इसी चीज की कमी थी, मार लो। तभी आलिया रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है। तुझसे ये उम्मीद नहीं थी बेटा। और कामिनी भी जूली को लेकर कमरे में चली जाती है। श्रेयस जी, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था।
मैं भी क्या करता निर्जला, समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, परेशान कर दिया है मुझे।
विनोद की शादी के एक दिन पहले ही कामिनी का पूरा परिवार सुषमा के घर गया हुआ था। अच्छा, वो सजावट के लिए फूलों की माला कब तक आएगी? अरे बोला तो है निर्जला के बाप को, अभी तक नहीं भिजवाई। दरअसल निर्जला के पिताजी फूलों की दुकान चलाते थे और उनकी दुकान से ही आज सजावट वाली मालाएं आने वाली थी। अरे लेकिन इतना बता दूं कि तू निर्जला के परिवार के भरोसे मत रहना, इन लोगों का पता नहीं कुछ भी। अरे तू कैसी बातें करती है, कभी तो उसके लिए अच्छा बोल दिया कर। हाँ, कभी भी नहीं। और इसके बाद सभी लोग अपनी तैयारी में लग जाते हैं। वहीं और मेहमान आना भी स्टार्ट हो गए थे, लेकिन अभी तक फूल की मालाएं घर नहीं पहुंची थी। अरे भाभी क्या हुआ, अभी तक माला नहीं आई? वो पिताजी तो कह रहे थे कि उन्होंने गाड़ी भेज दी है, लेकिन पता नहीं अभी तक फूलों की गाड़ी यहाँ आई क्यों नहीं है। मुझे तो पता था कि कुछ ऐसा ही होने वाला है। भैया आप जल्दी से कहीं से मालाओं का बंदोबस्त कर दीजिए, वरना शादी फीकी फीकी लगेगी।
हम्म निर्जला, क्या हुआ? ससुर जी से फिर से पूछो कि गाड़ी कब तक आ रही है।
हाँ हम फिर से पूछती हूँ। निर्जला अपने पिताजी को कॉल लगाने के लिए बाहर चली जाती है। कहीं इसके चक्कर में हम सबका मजाक ना बन जाए सुषमा। हाँ अब काफी देर हो रही है, इसीलिए मुझे भी चिंता हो रही है। क्या करूं?
माँ, आप चिंता मत करो, मैं और श्रेयस कहीं से बंदोबस्त करते हैं।
हाँ ये सही रहेगा। बताओ भला, जिसकी शादी है वही कर रहा है सब काम। श्रेयस और विनोद दोनों अब कहीं और से फूलों की मालाएं खरीदने का जुगाड़ करने लगते हैं। हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है? प्लीज मेरी मदद करिए। ऐसे थोड़ी ना कहीं से भी माला मिल जाएगी, ऑर्डर देना पड़ता है पहले। और ऐसे ही भागा दौड़ी में कुछ घंटे और बीत जाते हैं और शाम भी हो जाती है और अभी भी निर्जला के पिताजी की फूलों की मालाओं की गाड़ी नहीं आई थी। बेचारी निर्जला को बहुत शर्मिंदा होना पड़ता है।
आप सबको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सभी ने फूलों की माला का बंदोबस्त कर लिया है।
हाँ भैया, लेकिन ये भी तो बता दीजिए कि डबल रेट में मिला है सब।
हाँ तो क्या हुआ?
देखा सुषमा, ऐसी है मेरी बहू और इसका परिवार, एक काम नहीं हुआ। वो तो भगवान की मेहरबानी है कि मेरे बच्चे इतने समझदार हैं कि सारी चीजों को अच्छे से हैंडल कर लेते हैं। और तभी वहां पर निर्जला के पापा और मम्मी भी आ जाते हैं और उनको कामिनी काफी कुछ सुनाती है।
आ, माफ करिएगा समधन जी, वो फूलों की गाड़ी पता नहीं क्यों यहाँ तक नहीं पहुंची। मैंने तो बिल्कुल सही समय पर भेज दी थी।
हाँ समधन जी, हम तो यही सोचकर यहाँ आए थे कि अब तक गाड़ी पहुंच गई होगी, लेकिन ऐसे कैसे कहाँ जा सकती है? अरे भाभी, आप नाटक करना भी बंद करो और प्लीज अपना काम करो।
जूली, ये अपनी भाभी से बात करने का कोई तरीका है क्या?
अरे रहने दीजिए भैया, अब अब बस जो होना था हो गया। I am sorry मौसी जी। लेकिन सुषमा कुछ नहीं बोलती और मुंह फेर लेती है। सब लोग चलो यहाँ से, बोलने का कोई फायदा नहीं है यहाँ पर। हाँ चलो। सुनिए तो समधन जी। और वो सब वहां से चली जाती हैं। श्रेयस और विनोद उनके ऐसे व्यवहार के लिए निर्जला के माता पिता से माफी मांगते हैं।
कोई बात नहीं बेटा, लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि गाड़ी आखिर कहाँ गई होगी। वही तो मैं भी सोच रहा हूँ।
सभी लोग सारी बातों को छोड़कर शादी की तैयारी में लग जाते हैं और सारी तैयारियां लगभग हो चुकी थी। अगले दिन बारात जाती है और शादी अच्छे से संपन्न हो जाती है। बिना किसी विघ्न के हो गई शादी। घर आ ही गई मेरी प्यारी बहू। विघ्न डालने वालों ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी। हाँ सही है। खैर, शादी के बाद कामिनी और उसका परिवार अपने घर आ जाते हैं। दो दिन बाद जूली श्रेयस के पास जाती है। भैया, क्या आप मुझे कुछ रुपए दे सकते हैं?
क्यों?
मुझे पता था भैया, आप भूल गए होंगे कि परसों मेरा जन्मदिन है।
अरे सॉरी सॉरी, क्या करूं, इतना काम रहता है ना कि मैं भूल जाता हूँ।
और श्रेयस दो हजार रुपए निकाल कर उसे दे देता है।
ये लो तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट, तुम्हें जो भी पसंद हो इससे ले लेना।
क्या भैया, दो हजार रुपए में आज के जमाने में क्या आता है? कम से कम दस हजार तो दे ही दीजिए ना भैया।
अरे जूली, तू कैसी बातें कर रही है? तुझे पता है ना कि अभी क्या हालत है, अभी ये रख ले, जब मेरे पास पैसा होगा ना तो मैं तुझे और दे दूंगा।
भैया, लेकिन मुझे अभी पैसे चाहिए थे, क्योंकि इस बार मैंने अपने सभी दोस्तों से कहा था कि मैं उन्हें एक अच्छे रेस्टोरेंट में पार्टी दूंगी।
बहन, ये तो तुम्हारी गलत बात है ना, तुमने बिना सोचे समझे कैसे उन लोगों से पार्टी के लिए बोल दिया।
तभी जूली वो पैसे वहीं रख देती है और रोने लग जाती है। रहने दीजिए भैया, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे कोई पार्टी वार्टी नहीं करनी।
अरे।
क्या हुआ ननद जी, आप रो क्यों रही हैं? तुम तो चुप ही रहो। जूली, तू फिक्र मत कर, इस बार रहने दे, अगली बार पार्टी दे देना। क्या मम्मी, आप भी ना, मतलब हम लोग अपनी इच्छा मार लें, लेकिन कोई बाहर का आदमी यहाँ आकर ऐश करे, है ना? हाँ, हम लोग तो बस बेवकूफ हैं, न जाने क्या होगा हमारा। तभी कुछ दिन बाद निर्जला घर की साफ सफाई कर रही थी और तभी उसे एक कागज मिलता है। वो सफाई में काफी बिजी थी, इसीलिए वो उस कागज पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और उसे ऐसे ही मेज पर रख देती है। थोड़ी देर बाद कामिनी वहां आती है। अरे ये पेपर, ये किस चीज के हैं, देखूं जरा। और वो कागज जब वो देखती है तो बिल्कुल हैरान हो जाती है, क्योंकि वो जूली का रिजल्ट था जिसमें फेल लिखा हुआ था। जूली, जूली, जल्दी यहाँ आओ। अरे क्या हुआ माँ, सब ठीक है ना? ये क्या है? वो मम्मी। क्या? बोलो जल्दी। अरे माँ, मैं तो बस बताने ही वाली थी। वाह, तुमने तो बताया था कि तुम्हारा एग्जाम बहुत अच्छा हुआ है। अपनी माँ से झूठ बोलते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? अरे जाने दीजिए ना माँ, कह तो रही है, वो तुम्हें बताने वाली थी, छोटी है, जाने दीजिए। जाने दूं? आलिया, तू भी इसका बहुत ज्यादा साथ दे रही है। बड़े होने के नाते कम से कम इसे समझाया तो कर। अरे मम्मी जाने दो ना, I am sorry, बस कीजिए अब, भाभी सुन लेगी। यकीन नहीं होता, तुम दोनों को तो जैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा मेरी बातों से। और कामिनी नाराज होकर वहां से चली जाती है। ये सब भाभी की वजह से ही हुआ है, अगर वो यहाँ सफाई नहीं करती तो ऐसा ना होता। मुझे तो लगता है निर्जला भाभी ने ये जानबूझकर ऐसा किया है ताकि माँ हमसे रूठ जाए। तुम सही कहती हो, उस डायन ने पहले तो भैया को हमसे दूर कर दिया और अब हमारी माँ को भी हमसे दूर कर देगी। पर तुम चिंता मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हम कौन सा कम है, इसको तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। हाँ दीदी। अगले दिन जूली एक छोटे डब्बे में लाल रंग डालकर डब्बे को बंद करके बाथरूम में रख देती है और कुछ लाल रंग कपड़ों की बाल्टी में डाल देती है। अब आएगा मजा, देखना माँ कैसे इसको डांटती है। वैसे ही माँ का मूड अच्छा नहीं है और अब तो और भी खराब हो जाएगा। <laughs> हाँ मजा आएगा। और कुछ ही देर बाद निर्जला कपड़े धोने के लिए बाथरूम में आती है। वो बाल्टी के कपड़े निकालती है तो देखती है कि सारे कपड़ों में लाल रंग लग गया है। ये देखकर वो बहुत हैरान हो जाती है। हे भगवान, सारे कपड़े तो खराब हो गए हैं, अब क्या होगा? तभी वहां पर कामिनी आ जाती है। अरे निर्जला, मेरी चाय बनाई या नहीं?
हे भगवान, माँ जी यहीं आ रही है, अब क्या होगा? और कामिनी भी उन कपड़ों को देख लेती है। उनमें कामिनी के भी कपड़े थे जो अब खराब हो चुके थे, इसीलिए कामिनी बहुत गुस्सा होती है। हे राम, ये क्या कर दिया? तुझे पता भी है इसमें कितनी महंगी महंगी साड़ियां हैं मेरी। माँ जी, ये मैंने नहीं किया, पता नहीं ये सब कैसे हो गया, किसका रंग चढ़ गया। तभी जूली और आलिया भी आती हैं। ओह गॉड, ये क्या कर दिया? जरूर इसने जानबूझकर ये सब किया होगा माँ। हाँ माँ, मुझे भी ये लगता है। और तभी जूली रंग से भरे उस छोटे से डब्बे को देखती है। ये देखो माँ, ये क्या है? इस डब्बे को तो मैं पहली बार देख रही हूँ। हम भी माँ, इसे खोलो, देखो क्या है। और जूली जब उसे खोलती है तो उसमें लाल रंग दिखाई देता है। देखा माँ, भाभी ने यहाँ पर रंग छुपा कर रखा है। इससे साबित होता है कि जानबूझकर ही इसने आपकी साड़ियाँ खराब की है। नहीं माँ जी, मैं भला ऐसा क्यों करूंगी? तो किसने किया फिर? कपड़े धोने का काम तेरा है ना, तो फिर बोल। माँ जी, यकीन कीजिए मैंने कुछ नहीं किया, किसी और का काम है ये। देखो माँ, भाभी के कहने का मतलब है ये काम हम दोनों ने किया है। वाह, हाँ हाँ, इनकी नजरों में तो हम इस घर के विलन हैं, विलन। नहीं ऐसा नहीं है ननद जी, मैंने नहीं कहा ये। निर्जला, आज तो तुझे जाने दे रही हूँ, लेकिन अगर फिर से तुमने ऐसी कोई हरकत करी तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। वो तीनों चली जाती है और निर्जला बहुत रोती है। कुछ दिन बाद रूही जूली के घर पर आती है और आते हुए वो सभी के लिए एक जोड़ी नए कपड़े लेकर आती है। अरे ये सब लाने की क्या जरूरत थी बेटा? अरे कोई बात नहीं, मौसी माँ हैं आप मेरी, इतना तो बनता ही है। मेरे पिताजी का प्रमोशन हुआ है, बस इसी खुशी में ये सब लाई हूँ। वाह, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। सुनो, पास में ही आर्ट कंपटीशन होने वाला है, तो क्यों ना हम सभी लोग इसमें भाग लेते हैं? हाँ हाँ बिल्कुल, मुझे पता है तुम तीनों ही जीतोगे। हाँ माँ, अगर मैं नहीं जीती तो जूली तो जीत ही जाएगी। <laughs> अरे मेरी इतनी भी तारीफ मत करो यार। तभी वहाँ श्रेयस आता है और उसे भी आर्ट कंपटीशन की बात बताई जाती है।
अरे तो इस आर्ट कंपटीशन में निर्जला भी भाग लेगी, क्योंकि उसकी भी आर्ट बहुत अच्छी है।
उसकी बात सुनकर उन चारों में से कोई भी कुछ नहीं बोलता। तभी निर्जला समोसे और पकौड़ी लेकर वहां आती है। ये लीजिए।
निर्जला, यहीं पास में आर्ट कंपटीशन हो रहा है, तुम्हें भी उसमें भाग लेना है, ओके?
जी ठीक है, आप जैसा कहें। हाँ हाँ, तुम भी कंपटीशन में भाग लो। <laughs> सही है, सही है, हार का अपना ही मजा होता है। तो सभी लोग बैठकर बातें करने लगते हैं, जिसमें ज्यादातर तो वो निर्जला की चुगलियां ही कर रहे थे। पांच दिन बाद कंपटीशन का दिन आ जाता है। सभी पहुंच गए थे। खैर सभी लोग अपनी अपनी पेंटिंग्स आर्ट बना चुके थे। उनमें से सबसे अच्छी आर्ट रूही की बनी थी।
वाह रूही, तुमने तो बहुत अच्छी आर्ट बनाई है।
Thanks Shreyas. हाँ भाई, मानना पड़ेगा रूही, तुम में तो न जाने कौन कौन से गुण भरे हैं। आखिर फ्रेंड किसकी है? <laughs> हाँ रूही जी, सच में बहुत टैलेंटेड हैं। इसके बाद सभी लोग अपनी पेंटिंग सूखने के लिए थोड़ी देर के लिए मेज पर रखकर बाहर चले जाते हैं। वहीं थोड़ी देर बाद रूही पेंटिंग देखने के लिए अंदर आती है तो देखती है कि उसकी पेंटिंग बिल्कुल खराब हो चुकी है और निर्जला वहीं पर खड़ी है। ये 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 तुमने क्या किया निर्जला? क्या मतलब? ज्यादा भोली मत बनो। क्यों खराब की मेरी ये पेंटिंग? ये क्या हुआ रूही? मैंने कुछ भी नहीं किया, कसम से, मैं तो जस्ट तुम्हारे पहले ही आई हूँ। सभी वहाँ आ जाते हैं।
हे भगवान, ये क्या हुआ?
ये सब निर्जला ने किया है। नहीं नहीं, तू सही कहती है रूही, जरूर इसने ही किया होगा, इसीलिए तो ये सबसे पहले यहाँ पर आई थी। ये देखो, पास में पानी का ग्लास भी रखा हुआ है। वाह भाभी, ना ही जीत पा रही हो और ना ही किसी और को जीतने दोगी। नहीं ननद जी, अरे चुप रहिए आप, शर्म आनी चाहिए आपको। नहीं, मैंने कुछ भी नहीं किया।
क्यों गलत सोच रहे हो आप सब? भला निर्जला ऐसा क्यों करेगी माँ?
चुप कर तू, देख बेचारी रूही कितना रो रही है। आज वो कंपटीशन जीत सकती थी, लेकिन इसकी वजह से वो कंपटीशन हार चुकी है। इतना कोई नीचे कैसे गिर सकता है? वहीं बेचारी निर्जला बार बार यही कह रही थी कि उसने कुछ नहीं किया, लेकिन कोई भी उसकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था। वहीं एक आदमी चुपके से पीछे से देख रहा था और हंस रहा था। वो ही थोड़ी देर बाद कंपटीशन का विनर घोषित हो जाता है और विनर कोई और लड़की ही थी। वहीं श्रेयस को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्या हो रहा है। आर्ट कंपटीशन खत्म हो चुका है और अब सभी लोग अपने घर जा चुके हैं। रूही अभी भी निर्जला के ससुराल में ही है और हार से दुखी है। मैं वो कंपटीशन आसानी से जीत सकती थी मासी माँ, लेकिन देखिए ना, मैं जीत नहीं पाई। रो मत बेटा, कोई बात नहीं, अगली बार तू जरूर जीतेगी, देखना।
हाँ बेटा, अब दुखी मत हो।
दुख तो होता ही है ना। हाँ, लेकिन भाभी को फिर से वहां ले जाने का नाम भी मत लेना आप लोग। हाँ, मुझे तो पहले ही पता था कि हमारी प्यारी भाभी जी कुछ गड़बड़ जरूर करेंगी। हाँ, मेरी ही गलती थी जो मैंने श्रेयस की बात सुन ली, ना ही जाने देती तो अच्छा रहता। सभी लोग रूही के लिए अफसोस कर रहे थे। तभी विनोद वहां पर रूही को लेने आ जाता है।
अरे क्या बात है रूही, मुंह उतार कर क्यों बैठी हो?
कुछ नहीं, चलो, काफी टाइम हो गया यहाँ पर आए।
हाँ हाँ, ले जाने ही तो आया हूँ, पर बात क्या है?
चलो तो रास्ते में बताती हूँ। और थोड़ी देर में विनोद रूही को लेकर घर चला जाता है। वहीं श्रेयस को भी रूही के लिए बुरा लग रहा था, लेकिन उसे पता था कि निर्जला की गलती नहीं थी। सुनो, मैं कुछ दिन के लिए मायके जा रही हूँ, मम्मी की तबीयत थोड़ी सही नहीं चल रही है।
लेकिन अभी दस दिन पहले ही तो तुम मायके से वापस आई हो ना, अब फिर से जा रही हो?
वाह विनोद जी वाह, लगता है आपकी सोच भी बिल्कुल पुराने लोगों जैसी हो गई है। अगर लड़की कुछ कहती है तो कोई उसकी बात नहीं सुनता। एम आई राइट?
नहीं रूही, ऐसा मैंने कब कहा, मैं बस।
तो आप कहना क्या चाहते हैं? यही कहना चाह रहे हैं ना कि मैं हमेशा घर के चार दीवारी में घुट घुट कर जीती रहूं?
क्या मेरा कोई वजूद नहीं है? मेरा मन नहीं है?
है ना रूही, ऐसा क्यों कह रही हो? प्लीज़।
अगर मेरा वजूद है तो बस आप मेरी बात सुनो, समझो और मुझे मायके जाने दो।
हाँ तुम जाओ मायके, तुम्हें जो करना है करो, यहाँ कोई तुम्हें नहीं रोकेगा, ठीक है?
रूही बिना जवाब दिए मुँह बनाकर वहाँ से हॉल रूम में चली जाती है। तभी वहाँ सुषमा बाज़ार से वापस आ जाती है। माँ जी, आप आ गईं? माँ जी, मैंने आपके लिए एक पायल खरीदी है, रुकिए अभी लाती हूँ। अच्छा, पर इसकी क्या ज़रूरत थी बेटा? अरे आप तो मेरी अच्छी सास हैं और आपके लिए इतना तो बनता ही है। असल में तो रूही अपनी सास के सामने अच्छा होने का नाटक कर रही थी ताकि उसकी सास को उसके और विनोद के बारे में ज़्यादा कुछ ना पता चल पाए। वहीं विनोद ये सब देखकर सोचने लग जाता है।
मैं खामखा ही रूही पर गुस्सा करता हूँ, ये कितनी अच्छी है, मेरी माँ का कितना ख्याल रखती है।
और वही अगले दिन रूही सामान पैक करके फिर से अपने मायके चली जाती है और वो घर में काम करने के लिए झाड़ू पोछा और बर्तन वाली लगवा देती है। कुछ दिन बाद श्रेयस का जन्मदिन है और घर में एक छोटी सी पार्टी रखी गई है। उस पार्टी में शिवम भी आ जाता है। ये लड़का तो हाँ, ये शिवम है, वही निर्जला का पुराना दोस्त। क्या इसकी इतनी हिम्मत, ये यहाँ पर क्या कर रहा है? अरे इस पर क्यों गुस्सा होती हो, जरूर भाभी ने ही बुलाया होगा। और क्या, आशिकी कुछ ज्यादा ही सर चढ़ रही है अब इनके। माँ रुक जा, जरा सारे मेहमानों को जाने दे, तब देख इस निर्जला को तो मैं बताती हूँ। वहीं निर्जला अपने पुराने दोस्त के आने से बहुत खुश थी।
I am sorry, मुझे पता नहीं था कि यहाँ पार्टी चल रही है, वरना मैं आज ना आता। अरे नहीं, ऐसा क्यों कह रहे हो? अच्छी अरेंजमेंट्स की है वैसे। बस मैं भी निकलता हूँ, दोबारा आऊँगा कभी। क्यों, अब आ ही गए हो तो खाना खाकर ही जाना। अरे नहीं नहीं, घर में बहुत सारा काम है। वैसे मैं तुम्हें यहाँ पर कुछ बताने आया था।
अरे काम वाम तो होता रहेगा, खाना वाना खाकर जाना और आराम से बाद में मेरे हस्बैंड से भी अच्छे से बात कर लेना।
हाँ बिल्कुल, अब रुक भी जाओ शिवम, इट्स माय बर्थडे. ठीक है, अगर तुम दोनों इतना कह रहे हो तो खा ही लेता हूँ।
और इस तरह शिवम वहां रुक जाता है। सारे मेहमान खाना खाने के बाद चले गए थे। वहीं खाना खाने के बाद शिवम भी उठ जाता है
अच्छा तो अब मैं भी चलता हूँ, ठीक है, फिर मिलेंगे।
और शिवम वहां से जाने लगता है कि तभी कामिनी बोलना शुरू हो जाती है। क्यों री, बड़ी आशिकी छाई है तुझ पर, तेरा आशिक यहाँ पर भी आ गया।
अरे कामिनी, ऐसे क्यों बोल रही हो? वो हमारी बहू है। माँ, उसके बारे में मुझे सब पता है। वो निर्जला का सिर्फ़ एक अच्छा दोस्त है और वो कह रहा था कि वो मुझे कुछ बताने आया है।
क्या भैया, लगता है भाभी के प्यार ने तुम्हें अंधा कर दिया है, दिख नहीं रहा कैसे बातें कर रही थी उससे। वो वो सिर्फ मेरा एक अच्छा दोस्त है ननद जी, उसने मेरे पापा की बहुत मदद की थी, बस इसीलिए। अरे चुप, निकल जाए यहाँ से। एक तो बेशर्मी करती है और ऊपर से जुबान लड़ा रही है। हाँ माँ, निकाल दो इसे घर से। नहीं, ऐसा मत कहिए।
माँ, बस अब होश में आओ, आँखों से पट्टी हटा लो, ये क्या कर रही हो?
सूरज अपनी पत्नी को बार बार ऐसा ना बोलने के लिए कहता है, लेकिन वो तो मान ही नहीं रही थी। तभी शिवम अंदर आ जाता है। वो इन सब की सारी बातें सुन चुका था।
आंटी जी, निर्जला ने मुझे नहीं बुलाया था, मैं खुद यहाँ पर आया था।
दरअसल मेरा नेवी में सिलेक्शन हो गया था, बस यही खुशखबरी बताने आया था, लेकिन भीड़ इतनी थी कि बात नहीं हो पाई।
और इतना कहकर शिवम वहां से मायूस होकर चला जाता है। देखा, तू बेवजह अपनी बहू को न जाने क्या क्या बोल जाती है कामिनी।
वही तो, और मेरी तो तुम सुनती ही नहीं हो बिल्कुल भी।
और कामिनी को थोड़ा सा एहसास होता है कि उसने शायद यहाँ पर गलती कर दी है। वहीं अचानक से विनोद की तबीयत थोड़ी खराब सी होने लगती है। अरे बेटा क्या हुआ, तुझे इतनी खांसी क्यों आ रही है?
<coughs> पता नहीं मौसी जी, छह सात दिनों से तबीयत थोड़ी गड़बड़ चल रही है।
हाँ पता नहीं मेरे बेटे को क्या हो गया है, आजकल बीमार ही रहने लगा है।
अरे तो श्रेयस के साथ डॉक्टर के पास चला जा, जा श्रेयस ले जा इसको। हाँ चलना। अरे नहीं नहीं, डॉक्टर के पास कल ही तो होकर आया हूँ, उन्होंने बोला है थोड़ा टाइम लगेगा।
अच्छा रुक, निर्जला तेरे लिए सूप बना देगी, सूप पी ले तू। और निर्जला सूप बनाकर विनोद को दे देती है और विनोद सूप पीकर सो जाता है। उसी रात आलिया, रूही और जूली मिलकर निर्जला की खूब बुराई कर रही थी। सुषमा चुपके से सब सुन रही थी। सुषमा को ये सब अच्छा नहीं लगता तो वो कामिनी को लेकर वहां आती है। देख, इतनी बुराई करना कोई अच्छी बात है क्या? बेचारी तेरे घर के लिए क्या कुछ नहीं करती है वो। अभी समय है कामिनी, सुधर जा। अरे दीदी, लेकिन तुम नहीं जानती हो कि किस तरीके से उसने मेरे बेटे को फंसा कर रखा है। अच्छा तो उसकी क्या गलती है, प्यार है उनमें, बस यही गलत है ना कि वो गरीब घर से है। तुझे तो पता ही होगा कि मेरी सास भी कैसी थी, तूने तो सब अपने आंखों से देख रखा है, फिर भी तू वही कर रही है। हाँ दीदी, मुझे लग रहा है कि गलती हो गई मुझसे। तभी कामिनी और सुषमा दोनों उन तीनों के पास चली जाती है। उन्हें देखकर तीनों हैरान रह जाती है। मम्मी जी आप इस वक्त अचानक क्या हुआ मासी जी? माँ रूही, निर्जला इतनी भी बुरी नहीं है जितनी बुराई तुम उसकी कर रही हो, और किसी की बुराई करना अच्छी बात नहीं होती। अरे नहीं माँ जी, मैं तो बस यूं ही। हाँ, लेकिन ये मत भूलो कि जरा जरा सी बातों से बहुत फर्क पड़ जाता है, यहाँ तक कि रिश्तों में भी दरार आ जाती है। अरे माँ, हम तो बस यूं ही मजे कर रहे थे, चिल करो ना माँ। तुम दोनों ज्यादा मत बोलो, अपने कमरे में जाओ और चुपचाप सो जाओ। दोनों बेटियां मुंह बनाकर अपने कमरे में चली जाती है। वहीं रूही रोने लग जाती है। रो मत, हमने तो तुम्हारी भलाई के लिए ये सारी बातें बोली है। हाँ रूही। इसके कुछ दिन बाद ही रूही के माता पिता की शादी की सालगिरह की पार्टी होती है और सभी लोग वहां जाने की तैयारी में हैं। अरे जूली, तू तैयार हो गई ना? मैं नहीं हुई। हम्म, बस तैयार हूँ, हो गया सब। क्या हुआ, क्या सोच रही है तू? अरे वो रूही का भाई मोनू, पता नहीं क्यों वो मुझे देखता रहता है। अरे तो क्या हुआ, वो तो अच्छा है, अगर प्रपोज करेगा तो हाँ कह देना। नहीं दी, मुझे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा चल, जब कोई इंटरेस्ट ही नहीं है तो फिर क्या बात करना। हाँ <laughs> अच्छा ये सब छोड़, टाइम हो गया, चलते हैं अब। सभी लोग रूही के मायके पहुंचते हैं। वहां सभी लोग पार्टी में खूब एंजॉय करते हैं और खाना पीना भी हो जाता है। तभी जूली हाथ धोने के लिए वॉशरूम के अंदर जाती है और जब बाहर निकलती है तो देखती है कि मोनू वहां उसका इंतजार कर रहा है। ओहो, ये और मिल गया।
आ, वो मैं तुमसे बहुत दिनों से एक बात कहना चाह रहा था।
हाँ हाँ बोलो।
आ, वो आ, मैं तुमसे प्यार करता हूँ जूली।
लेकिन जूली थोड़ी देर तो कुछ नहीं बोलती। जूली को समझ नहीं आ रहा था कि वो मोनू के प्रपोजल का क्या जवाब दें।
क्या हुआ जूली, कुछ तो बोलो।
वो मोनू, बुरा मत मानना, बट मैं तुम्हें उस नजर से नहीं देखती हूँ, सॉरी।
ओह समझ गया।
हाँ तुम समझदार हो, प्लीज समझ जाना मुझे।
लेकिन जूली एक बार और सोचकर तो देखो, हम दोनों की लाइफ बहुत अच्छी हो सकती है।
नहीं Monu, I am sorry, not interested. तभी वहां रूही भी आ जाती है और जूली थोड़ी हड़बड़ा जाती है। अरे जूली, तुम मोनू की बात का बुरा तो नहीं मान गई हो ना? बुरा मत मानना, बेचारा अभी थोड़ा छोटा है ना, जानती हो इस उम्र में ऐसी चीजें होती रहती है। अरे नहीं नहीं, तुम टेंशन मत लो, सब ठीक है। देखो मोनू, सबको अपना पार्टनर चूज करने की आजादी होनी चाहिए और अगर किसी ने ना भी कह दिया तो इस बात को दिल पर लेने की कोई जरूरत नहीं है।
हम्म ठीक है दीदी।
वाकई में रूही, तुम बहुत अच्छी बहन हो। कुछ दिन बाद श्रेयस अपनी अलमारी में शर्ट ढूंढ रहा था।
अरे निर्जला, वो शर्ट नहीं मिल रही है जो मैंने अपने बर्थडे वाले दिन पहनी हुई थी।
वही होगी, आपने हर जगह देख तो ली ना?
हाँ, लेकिन मुझे याद है कि मैंने इसे अलमारी में रखी थी, अभी कुछ दिन पहले तो थी, आखिर कहाँ गई होगी?
कोई बात नहीं, मैं एक बार और देख लेती हूँ। और इसके बाद वो सारा काम छोड़कर श्रेयस की शर्ट ढूंढने लग जाती है। बहुत ढूंढने पर भी शर्ट कहीं नहीं मिलती। आप ऐसा करिए, कोई और शर्ट पहन लीजिए, वो तो पता नहीं कहाँ गुम हो गई।
हाँ लाओ फिर, कोई भी शर्ट पहन लेता हूँ, वैसे भी मुझे लेट हो रहा है।
अगले दिन कामिनी किसी से कॉल पर बात करके आती है और बहुत खुश है। अरे भाई, बहुत खुश हूँ मैं, आलिया के लिए बहुत ही अच्छा रिश्ता आया है। वाह माँ जी, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। हाँ, लड़का गवर्नमेंट इंजीनियर है।
लेकिन माँ, उनसे दहेज वगैरह की कुछ बात हुई है क्या?
हाँ ये भी है, अभी तो कुछ नहीं बोला है उन्होंने, पर देखते हैं आगे क्या कहते हैं। वही तो, वैसे ही भैया के ऊपर इतना लोन है, अब पैसा कहाँ से आएगा आलिया की शादी के लिए? वो हमारी पुरानी वाली जमीन है ना, उसे बेच देंगे। हम्म, अगर उसे बेच देंगे तो हमारे पास बचेगा ही क्या माँ? अरे कोई बात नहीं, अभी इसकी शादी ज्यादा जरूरी है।
हाँ माँ, आप चिंता मत करिए, हम भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत बंदोबस्त तो कर ही लेंगे।
हम्म, वहीं शाम हो गई थी और सुषमा अपनी बहू रूही के घर आने का इंतजार कर रही थी। तभी रूही बाहर से आती है। क्या बात है बेटा, तुमने आने में बहुत देर लगा दी। वो माँ जी, आज मुझे बहुत जरूरी काम था ना, इसीलिए टाइम लग गया।
<coughs> कौन सा जरूरी काम था?
बोला ना, जरूरी काम था बस। हर काम आपको सब बताना जरूरी है क्या?
हाँ जरूरी है, माँ यहाँ घर में अकेली रहती है, कम से कम कुछ वक्त उनके साथ तो यहाँ पर रहा करो।
देखिए ना माँ जी, मुझ पर विनोद जी गुस्सा कर रहे हैं, समझाओ ना आप। बेटा, यहाँ पर गुस्सा करने वाली बात ही है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, वो कुछ काम खुद से नहीं कर पा रहा है। कम से कम तू तो उसकी देखभाल के लिए यहाँ रहा कर।
वाह माँ जी वाह, कमाल है, आप दोनों तो एकजुट हो गए हो और मुझे ही सुनाए जा रहे हो। सही है।
रूही प्लीज, माँ से तो कम से कम सही से बात कर लिया करो।
मैं इस घर की बहू हूँ, कोई नौकर नहीं। ध्यान में रहे कि मेरा जब मन आएगा बाहर जाऊंगी और जब जी चाहेगा घर आऊंगी, कोई कुछ नहीं कर सकता। और रूही गुस्सा निकालकर अपने कमरे में चली जाती है। क्या करूं बेटा, शायद मेरी किस्मत में ऐसी ही बहू लिखी थी।
न जाने क्या हो गया है इसे, ये ऐसी तो नहीं थी।
कुछ दिन बाद आलिया को देखने के लिए लड़के वाले आए हुए हैं। सारी बातचीत हो चुकी है। दहेज में ज्यादा कुछ नहीं, बस एक गाड़ी, फैंटास्टिक फाइव स्टार होटल में बढ़िया सी पार्टी और अठारह लाख रुपए कैश।
हाँ, आपकी बेटी को हम कोई भी कमी नहीं होने देंगे, और वैसे भी जानते हैं कि मेरे बेटे की नौकरी कितनी अच्छी है।
हाँ हाँ, मेरी बेटी आपके घर जाएगी, ये तो बहुत ही सौभाग्य की बात होगी। थोड़ी देर बाद लड़के वाले चले जाते हैं। माँ, वो लोग तो बहुत ज्यादा ही डिमांड कर रहे हैं, कैसे अरेंज होगा? तू चिंता मत कर, हम सब है ना। लेकिन कामिनी, जो भी करना सोच समझ कर करना, क्योंकि कामिनी इस रिश्ते से बहुत खुश थी, इसीलिए कोई कुछ भी नहीं बोल रहा था। और आखिरकार आलिया की शादी का दिन भी आ जाता है।
क्या माँ, शादी की सजावट तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है, कहीं मेरे दोस्त मेरा मजाक ना उड़ाए।
हम्म, तू चिंता मत कर, पैसों का बंदोबस्त तो इन लोगों ने कर ही लिया होगा।
हम्म पारू, चलकर समधन जी से पूछ लेते हैं पहले।
और दोनों पति पत्नी जाकर कामिनी से पैसों के बारे में पूछते हैं। वो समधन जी, अभी तो सिर्फ नौ लाख रुपए का ही बंदोबस्त हो पाया है, शादी के बाद हम सारे पैसे आपको दे देंगे, चिंता मत करिए। दोनों पति पत्नी एक दूसरे का चेहरा देखने लग जाते हैं। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं समधन जी, हम ऐसा नहीं कर सकते। पूरे अठारह लाख रुपए हमारे अकाउंट में जब तक नहीं आते तब तक शादी नहीं होगी।
हाँ और क्या, वैसे भी आपने शादी का बंदोबस्त भी ज्यादा बड़े होटल में नहीं किया है, हमें तो शर्म आ रही है यहाँ पर।
और दोनों पति पत्नी न जाने कामिनी को क्या क्या कह जाते हैं। तभी जूली ये सब सुन लेती है और जाकर सभी को ये बता देती है। ये सुनकर आलिया बहुत रोती है। रोइए मत, उन्हें समझा कर देखते हैं, शायद मान जाएं वो।
मैंने सब कहकर देख लिया, कोई फायदा नहीं है बेटा। हाँ, और अब तो वो लोग बारात भी वापस ले गए।
कितने लालची लोग थे, मुझे तो शुरू से ही पसंद नहीं थे। ये सुनकर सभी बहुत दुखी हो जाते हैं। तभी शिवम वहां आ जाता है। अब क्या होगा मेरी बेटी का, शादी होने से पहले ही टूट गई।
मैं करूंगा शादी आलिया से, अगर आलिया राजी है तो।
सभी लोग हैरान हो जाते हैं। निर्जला और श्रेयस के समझाने पर सभी लोग मान भी जाते हैं। तो शिवम और आलिया की शादी हो जाती है। कामिनी भावुक होकर निर्जला को गले से लगा लेती है। तू बहुत अच्छी है मेरी बहू, सच में मुझे माफ कर दे बीती बातों के लिए। नहीं माँ जी, ऐसा मत कहिए। खैर, सब कुछ ठीक हो गया था। वहीं कुछ ही दिन बाद विनोद की तबीयत और भी ज्यादा बिगड़ जाती है। उसे घर में ही बेड रेस्ट करने के लिए बोला जाता है। बेटा चाय बना दे।
हम्म, ठीक है। रूही किचन में चली जाती है और खुद से ही बड़बड़ाने लग जाती है। अब वक्त आ गया है, मुझसे और नाटक नहीं होता, इस बुढ़िया को भी सबक सिखाना पड़ेगा। थोड़ी देर बाद सुषमा जब बाथरूम गई थी तो वहां रूही उसके पीछे खड़ी हो जाती है। बाय बाय सासू माँ। और ये कहकर वो सुषमा को जोर का धक्का दे देती है। सुषमा का पैर फिसल जाता है और उसका सर बाथरूम के नल से जोर से लग जाता है। आह! <laughs> कैसा लग रहा है? तभी वहां विनोद जैसे तैसे पहुंच जाता है।
नहीं, ये क्या किया? पागल हो गई हो तुम माँ।
हाँ हाँ, मरीज कहीं ये, तुझे भी तेरी माँ के पास पहुंचा देती हूँ। विनोद भागने की कोशिश करता है लेकिन वहीं गिर जाता है।
नहीं, प्लीज मुझे जाने दो रूही, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा।
अच्छा, जाने दूं तुझे? हाँ, रूही बिल्कुल पागल हो गई थी।
प्लीज।
चुप, बिल्कुल चुप। तुम दोनों माँ बेटे ने मेरा जीना मुश्किल कर रखा है। एक तेरी माँ, मैंने इतनी कोशिश करी कि वो मेरी तरफ हो जाए, लेकिन नहीं, उसे तो सिर्फ निर्जला को ही अच्छा मानना है। पूरा प्लान चौपट करके रखा था।
मतलब?
मैं श्रेयस से कॉलेज टाइम से ही बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन उसने निर्जला से शादी कर ली। मैं उसे अपने दिल की बात कभी कह ही नहीं पाई। बस इसीलिए मैंने उन दोनों बहनों का सहारा लिया, उनके घर में फूट डाली, लेकिन इससे भी कोई फायदा नहीं हुआ।
तो इसमें मेरी माँ की क्या गलती थी?
मैंने तेरी माँ को भी भड़काने की कोशिश की ताकि वो अपनी बहन को भड़काए, लेकिन नहीं, एक भी काम सही से नहीं हुआ इस बुढ़िया से।
मुझे जाने दो प्लीज, प्लीज जाने दो। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
बिगाड़ा? <laughs> मैंने सोचा कि तुझसे शादी करके मैं श्रेयस के करीब रह पाऊंगी और श्रेयस की माँ निर्जला को घर से धक्के मारकर निकाल देगी, तब मैं श्रेयस से शादी कर लूंगी। और तभी रूही विनोद के सर पर गमले से वार करने लगती है कि तभी वहां पर श्रेयस का परिवार आ जाता है। श्रेयस रूही को धक्का दे देता है।
निर्जला, जल्दी से पुलिस को कॉल करो और हमें इन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा।
ओह मेरे प्यारे श्रेयस, तुम आ गए। तभी जूली उसे जोर का तमाचा मारती है। तुमने जो जो बातें विनोद से कही है वो सब हमने सुन लिया है। उसने तुमसे बात करने से पहले हमें कॉल लगाई थी और सारी बात हमने कॉल पर सुन ली है। तभी विनोद और सुषमा को अस्पताल ले जाया जाता है। दूसरी ओर पुलिस वहां पर पहुंच चुकी थी और छानबीन के दौरान उन्हें श्रेयस की वही शर्ट मिलती है जो कि खो गई थी। वहीं बाद में पता चलता है कि रूही ने विनोद को इसीलिए बीमार किया था ताकि वो उसके करीब न आ सके। थू है रूही पर, कोई इतना कैसे गिर सकता है? हाँ माँ, ऐसा तो सोचा भी नहीं था। कुछ ही दिनों में सबको रूही और मोनू के बारे में सब कुछ पता चल चुका था। वहीं सुषमा और विनोद भी रिकवर हो रहे थे और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो चुके थे। सुषमा बिस्तर में लेटी हुई है। सभी लोग निर्जला से माफी मांगते हैं। भाभी, वो कंपटीशन वाले दिन हमने क्या-क्या बोल दिया। असल में उस दिन रूही ने अपनी पेंटिंग खुद ही खराब की थी। हाँ, और वो फूलों की गाड़ी भी मोनू ने ही चुराई थी ताकि आपको और आपकी फैमिली को गलत कह सके। और वो कपड़े भी। प्लीज हमें माफ कर दो भाभी, दिल से सॉरी। और इसके बाद सभी लोग खुशी-खुशी रहने लग जाते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।